नमस्का स्वागत है आपका अपने इस चैनल देशी रसोई तड़का में तो आप थमनेल देखके तो पहचानी गए होंगे कि हमनों क्या बनाने वाले जी हां हम बनाएंगे कड़ी कड़ी किसको नहीं पसंद तो चलिए बनाते हैं कड़ी की पकोड़ी बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया है बेसन जीदा और नमक इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यहां पर मैंने एक बोल लिया है उसमें अच्छी तरह से मैंने बेसन नमक और जीदा डालकी मिक्स कर लिया है और इसको अच्छी तरह से मैं फेट लूँगी इसे अच्छी तरह से फेटने क मुझ में घुल जाएंगे इतनी सौफट बनेंगी इसको इसी तरह से आप भी फेट लीजिएगा अच्छी तरह से पेट लिएगा इसे और देखिए कैसे बन के तयार हो रहा है इसको ऐसे बनाना इस तरह से त्यार करना अभी अच्छा घ्रासा फूल गया है प्रब्लीं और कड़ाई में लिया है सरसो का में दिल से कड़ा ए 250 अपर रार के हम लोग पाकोड़ियां को ऐकख करके हम JERSEON की पाकोड़ियां डालते जाएंगे यहां पर मैंने में फ्लेम को मीडियम लग दिया है और इस तरह से दूरें से एकड़ियां एक एक करके डालेंगे थोड़ा सा दूर से डालेंगे नहीं तो यह चिपक जाएंगी आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है यह कॉमेंट में बताना मत भूलिएगा और यह वीडियो एंड तक देखिएगा आपको ज़रूर अच्छा लगेगा यह वीडियो यहाँ पे जो पहली पकॉड़ी मैंने डाली थी वह पलटने के लिए तयाद हो गई है अब इनको अगर आपने हमारा यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजेगा क्योंकि अगर मैं नेक्स वीडियो जब डालूंगी तो आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाएगा आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत माइने रखता है आप सपोर्ट करते लाइक शियर एंड सस्क्राइब कर दीजेगा अगर आपने सस्क्राइब कर दिया है तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद यह देखिए पकोडियां सुनैरी सुनैरी सी हो गई है और जो हलकी सी कच्छी सी है तो मैंने उनको पलेट दिया है इसी तरह से इनको चलाते रहें और चलाते चलाते पकोडियां बना लेंगे जिनको नहीं आता है उनके लिए अच्छा है तो ऐसे चलाते रहेंगे और जब यह पक जाएंगी तो इनको हम निकाल लेंगे आप हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा आपको हमारा वीडियो कैसा लग रहा है और अगर आप यह मेरा वीडियो देख के इस डिस्ट को ट्राइ करते हैं तो मुझे ज़रूर बताईएगा अगर कोई डॉय डाउट होता है आपको या आपकी डिस्ट कैसी बनी मुझे अच्छा लगेगा अगर आप यह थोड़ी सी हेल्प होती है मेरे वीडियो के सदिये मे यह देखिए मैंने यहां पर पकोड़िया निकालना चालू कर दिया है यह हलकी हलकी सी भूरी हो गई है और यहां पर सारी तयार हो चुकी है यह पकोड़िया अब जो बचा हुआ बेसन था मेरे पास मैंने उनकी भी पकोड़िया यहां पर डाल दी है एक एक करके डाल दें तक हम लोग हाई फ्रेम कर देंगे तो यह ऊपर-उपर से पख जाएंगी और अंदर से कच्छी रहेंगी तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा तो मीडियम फ्लेम पेस्का टेस्ट अच्छा आएगा अंदर तक यह पक जाएगी यह देखिए अब इनको चलाते जाएंगे और बूनते जाएंगे अच्छी तरह से फ्राइए कर लेंगे हम लोगी ने इस तरह से आप चलाते रहिएगा यह तैयार हो गई है अब मैं इनको दीदे दे करके निकाल लूँगी चलते हैं कड़ी के आगे की प्रोसेस में यहां मैंने लिया एक बोल उसमें लिया है बेसन अब इस बेसन को अच्छी तरह से हम डूग घोल लेंगे इसमें पानी डाल की इसका घोल तयार कर लेंगे इसमें दीरे दे पानी डालेंगे नहीं तो इसकी गुठ्लियां बन जाती हैं जो की टेस्ट में अच्छी नहीं आएंगी और थोड़ा थोड़ा पानी याट करेंगे और इसको ऐसे पेटते हुए तयार कर लेंगे बिल्कुल यह देखें इस तरह से पेटते पेटते त्यार करना है तक कि इसमें गुट्लिया ना पड़ें यह इसको इस तरह से इतना पतला घोल लेना है यह देखें फिर लिया है दही और दही को भी अच्छे से फेट लेंगे मैंने यहां पर मथानी की हेल्प से इसको अच्छी तरह से पेट लिया है यह हींग लिया है जीदा और खड़े मिर्च इसको मैंने कड़ाई में तड़के के लिए डाल दिया है और जब जीदा चटकने लगेगा तो इसमें मसाले डालेंगे हम मसालों में मैंने यहां पर लिया है हल्दी धनिया पाउडर लाल मिर्च और नमक इनको मैंने पानी में अच्छी तरह से गोल लिया था फिर डाला है अब इनको इन मसालों को हम अच्छी तरह से पकाएंगे चलाते रहेंगे इसी तरह से इस तरह से चलाने से यह जल्दी भी पक जाता है और जलता भी नहीं है तो आप इसे लगाता चलाते रहीएगा जब यह पक जाएगा तो यह तेल छोड़ देगा मसालों की सबसे अच्छी आदत यह होती है जब वह पक जाते हैं तो वह तेल छोड़ देते हैं यह देखिए यह मसाले भून रहे हैं ऐसे ही भूचने हैं आपको अब इसमें एड़ करेंगे हम लोग दही जो की फेट के हम लोग रखा था और इसमें हम लोग इसे चलाते रहेंगे वरना यह दही जो आव फड़ रहेंगे तो को Martijn इसहें अगतर दाहुचनल में eye 1 पर दो इसमें रहेंगे और फड़ ड़ना है आपके तुर सब उड़चन का तुरह कलें यह रंटके करेंगल़ और यहाँ लिए बेशन ना ऐ पने हैं और इसमें थोड़ा सा पानी भी अट करेंगे और इसको रेगुलर चलाते रहेगा वरना इसमें गुट्लिया पड़ जाएंगी जो की टेस्ट में बहुत ख़ड़ाब आती हैं थोड़ी सी महनत करने पर ही कड़ी अच्छ टेस्ट देती है देखिए इसी तरह से चलाते रहें हम लोग का मैंने इससे कम से कम 10-15 मिनट चलायाथा मैंने यिसे तब जाके इसमें उबाल आया था पाई है अब इसमें उबाल आने लगा है और ने लगा है है उसमें ये ओपर आने लगा था मैंने इसकी बिल्कुल low flame कर दी है यह इस तरह से बनेगार भिल्कूल ये देखिए इसमें उबाल आ रहा है अभी भी इसको चलाते रहेंगे हम लोग और चलाते चलाते ही इसमें जो हमनों ने पकोड़ियां बनाई थी वो पकोड़ियां इसमें एड़ कर देंगे अगर आपको कड़ी को अलग से और फ्राइ करना है तो इसका वीडियो मैंने शॉर्ट में डाला है आप वहाँ जाके देख सकते हैं ये देखिए हम लोग इसे चलाते चलाते पकोड़ियां एड़ करके इसे लो फ्लेम पे थोड़ा सा पकाएंगे अभी इसमें देखिए उबाल आ रहा है और फ्रेना भी है तो जब ये फ्रेना उठना बंद हो जाएगा तो समझ लीजेगा आपका आपकी कड़ी तयार है इसको यूँ ही चलाते रहेंगे बीच बीच में कहीं जलना जाए लीजेए अभी आपकी कड़ी बिल्कुल तयार है यह देखिए इतनी गाड़ा-गाड़ा सा इसका टेक्श्चर हो गया है तो तयार है आपकी कड़ी इंजॉय कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार